लाइब नमस्कार मैं बबलू और आप देख रहे हैं जाठ मशीन आज हम बात करने वाले हैं उसा अम्रेला का आरे सम्मद जो की रोट्री स्ट्थिच और वाया मास्टर के बारे में आप बताएंगे जो की सिलाइ मशीन जो है श्विंग मशीन इसके बारे में आज आपको हम में इसका और एक मोडल राता है जो आता है क्राफ்ट इसमें एसमों में और क्राफ्ट मास्टर में डिफरेंड आ उह दो आज आ सब डिखा norm में करते हैं तो आप को लेकर चलते हैं तो चली को सब बारते हैं और यहाई कि अन्दर में दिया गया है जो ह Cand SMChas कर सके सoi देखे गाइज इसमें थर्मकॉल से पूरी अच्छा तरह से अच्छा से ढगा हुआ है ताकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो आपको निकालने में तो सबसे पर इसकां कर लेते हैं देखे गाइज इसमें एक यूजर मेनुवल दिया गया है ताकि आप इसका यूज कर सके और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा इसका यूज करने में तो आप देख सकते हैं यह यूजर मेनुवल है जो आपको डिजल से बताया गये हैं यह उसा का जो की अठारा मॉंट वारेंटी के साथ यह प्रॉडक्ट आया हुआ है आप इसको पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं वरना आप अपनी जनकाली की मुताबिक यूज कर सकते हैं अगर आप नियू है तो उसके लिए यह गाइडलन्स दिए गया है इसको इधर रखते हैं और आपको दिखाते हैं इस प्रॉडक्ट के बारे में जो आप देख सकते है कि यहां पर डबा दिया गया है जिसमें एक स्कूड्राइबर दिया गया है ताकि आप इसका कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसके लिए सॉल्व करने के लिए और इसमें देखते हैं गाइड्स क्या सब है आप देख सकते हैं यह पूरा प्रॉडक्ट बहुत ही अच्छा मशिन है जो यह पौदान में लगने वाला है आपको हम सब कुछ डिटेल से बताएंगे कैसे करके इसको सेटिंग करना है गाइज जो आप इसका यूज कर पाएंगे कुछ के बात एक मॉपक्स दिया गया जो मेसिन की तैल का यह आप देख सकते हैं और यहां पर ढख शूदैवर है और यहां पर एस आ कि टीप स्ज़्वय जो कंप общемत दिनag important 해 जो इसमें तीन दिया गया है आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है यह बॉक्स भी बहुत ही अच्छा है अब देख सकते हैं इसके बाद आपको हम इसमें दिखाते हैं जो में बहुत ही है भी मशीन है वाइज उसा इंटर नेशनल लिमिटेड ड्रोटरी एस्ट्रेक्स मास्टर जो है आप देख सकते हैं कमपनी का मोडल है जो कि इसमें हरे डिटेल्स प्लेट पर दिये गिये हैं आप देख सकते ही बहुत ही अच्छा हमारा यह मशीन लग रहा है उसका यूज करके आपको दिखाएंगे इसका यह लिवर है अगाराप कप्रा को यहां पर दमाने के लिए सबसे पहले इसको फोट ऊपर उठाना है और आप इस में अठेस करेंगे कप्रा को और अराम से फिर आप इसका सिला lavender कर सकते हैं अच्छा तरह से इसका होलोग्राम देख सकते हैं यहां पर अच्छा से दिय गया सकनल भी दिया गया ताकि आपको कोई भी प्रोलेम नहों अगर आप कोई भी डॉड़ा हो तो आप एसकें करके इसका यूज कर सकथा इसका नीचे का बेक्राइब कंडिका जहां पर आपको यहां पर धागा जो है यहां पर लगता है अंदर ग्राउंड वाला और बहुत लिए अच्छा से सेटिंग किया हुआ इसमें आपको हर एक जगपे उसा का डेटेल्स देखने को मिल सकता आप देखीन लीजिए और यह जो आप देख रहे हैं यह रिवर्स है अगर आप पूल पीछे की तरफ इसको सिलाई मसिन को करना है ताब इसको यहां पर थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो यह नीचे की पीछे की तरफ आपका कपरा जो है वह सिलाई करके देगा गाइस देख सकते हैं बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट हमको यह लगा तो आप को हम सचे की अन्बॉक्सिंग करके आपको हम दिखा देते हैं और यह जो देख रहे हैं इसमें जो धागा लगता है यहां पर सेटिंग करना पड़ेगा इसके लिए यहां पर दिया गया है और हमारे चैनल पर भी तक नएत हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं और आपके मन में कोई भी सवाल हो मसिंग समन्दी तो हमारे कमेंट इबक्स में सवाल के जम आपको आज पौदान भी दिखाएंगे सेटिंग करके वो कैसे सेटिंग किया जाता अगर आप न्यू हो तो आपको हर एक डिटेल सम बताएंगे प्रोड़क्ट के बारे में तो हमारे चैनल पर सुरूर सिले के बंत तक बढ़ेंगे